हमारे लिए।
एक आपकी जर्नी में एक इंटरेस्टिंग बात और थी कि आपने 20 साल जॉब करी, textile industry में करी थी आपने जॉब?
जी textile industry में सर।
अब मुझे आप ये समझाइए कि बहुत बार ऐसा ऐसा बहुत सा यूथ है जो कि पढ़ता है, उसके बाद यूट्यूब पे या Social Media पे वीडियोस देखता है और उसके बाद सोचता है यार मुझे तो रातों रात अमीर बनना है, और वो जॉब को स्किप कर देता है, वो ऐसा एक्सपीरियंस लेना ही नहीं चाहता। कितना इंपॉर्टेंट है जॉब करना या एक्सपीरियंस लेना और उसके बाद फील्ड में आना, या डायरेक्टली आकर सक्सेसफुल बना जा सकता है? आपका इस पे क्या ओपिनियन है?
जॉब करना अच्छी बात भी है, जॉब करना बुरी बात भी है।
हम्म।
जॉब माइंडसेट से आप करो तो बुरी बात है।
हम्म। हाँ, करेक्ट।
आप जॉब करो लेकिन जॉब माइंडसेट से कभी जॉब मत करो। आप सीखने के लिए मालिक बन के काम करो।
हम्म।
आप आज मैं यूथ को कहना चाहता हूँ, आपने बताया कि वे रातों रात अमीर बनना चाहते हैं।
हम्म।
रातों रात कुछ नहीं हो सकता है। हथेली में सरसों नहीं उग सकती है, कहते हैं ना, एक कहावत है अपने मारवाड़ी के अंदर कि हथेली में सरसों थोड़ी उगानी है और न उग सकती है।
करेक्ट। करेक्ट।
मेहनत आपको करनी पड़ेगी। 20 साल मैंने नौकरी करी थी, लेकिन जब 20वीं साल में मैंने छोड़ी थी ना वो नौकरी, तो पूरे सूरत को जितने भी लोग मुझे जानते थे सबको आश्चर्य था कि ये इतने दिन यहाँ नौकरी कर रहा था, हम तो इसको मालिक समझते थे।
वाह।
मैंने बारह सौ रुपये से स्टार्ट करी थी और जब छोड़ी थी तो दो लाख रुपए पर मंथ था, मुझे छोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं थी सर। दो लाख रुपए 2011 में बहुत होते थे सर, लेकिन मैंने छोड़ा।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
मैंने छोड़ा क्योंकि मेरा मोटो कुछ और था।
हम्म।
मेरा ये जो यूथ के दिमाग में जो आप कहते हैं ना कि रातों रात अमीर बनना है, मुझे ये इस यूथ को अपने साथ जोड़ना था।
हम्म। हम्म।
देखिए, सक्सेस आपने हासिल कर ली, लेकिन उस सक्सेस का जब पार्ट कोई और नहीं बने, लोगों तक वो सक्सेस अगर नहीं मिले, तो फिर वो सक्सेस का कोई मायने नहीं है, कोई मीनिंग नहीं है सर।
करेक्ट।
तो मैंने अपने आप को लोगों से जोड़ने के लिए मैंने वो नौकरी छोड़ी थी और इस बिजनेस को स्टार्ट किया था।
हम्म। हम्म।
विडंबना एक है सूरत की कि सूरत में जितने भी मैन्युफैक्चरर हैं सर, वो एक होलसेलर को या डीलर को ही कपड़ा देते हैं, लेकिन एक यूथ जो नया बिजनेस करने आता है, जो ये सोचता है कि मैं भी हथेली वाली जो हथेली में सरसों, मैं भी सूरत जाऊंगा और कपड़ा लेके आऊँगा वहाँ से और एक फटाक से दुकान करके न अपना बिजनेस स्टार्ट करूंगा और जल्दी से जल्दी चल जाऊँ, चल जाएगी मेरी दुकान। उनको वहाँ कोई कपड़ा नहीं देता था, कोई पूछता नहीं था वहाँ पे।
पूछता नहीं। हम्म।
तो मुझे ये थोड़ा खलता था सर। मेरी फर्म में जहाँ मैं नौकरी करता था वहाँ भी यही हालत थी, डीलर के अलावा किसी को कपड़ा नहीं दिया जाता था।
हम्म। हम्म।
यूथ आती थी लेकिन उनको मना कर दिया जाता था कि बल्क देते हैं हम तो, थोड़ा माल नहीं देते हैं। वहाँ सेट बनते हैं सर, एक एक सेट, जैसे आपने शर्ट पहना है, इस शर्ट के छः कलर है तो छहों कलर आपको एक साथ खरीदने पड़ते हैं।
हम्म। हम्म।
साड़ी बनती है तो साड़ी के सात कलर, आठ कलर, दस कलर या पूरा सेट होता है, वो सेट लेना पड़ता है। वो सेट भी जो है, जो होलसेलर होता है वो उसके दस दस सेट, पंद्रह पंद्रह सेट लेता था।
और एक रिटेलर को क्या है, एक सेट चाहिए उसको तो वो पंद्रह सेट लेके क्या करेगा, तो रिटेलर को एकदम मना कर दिया जाता था।
हम्म।
तब मैंने ajmera fashion 2011 में ये सोच के चालू किया कि मैं एक सेट भी दूंगा, चाहे कोई भी आए, मैं दस सेट वाले को भी दूंगा, पर दोनों के लिए रेट एक ही रखूंगा, फ़र्क नहीं करूंगा।
हम्म। हम्म।
और ajmera fashion में आज जो ये महिलाओं की और आप बात कर रहे हैं एक लाख लोगों के जुड़े होने की, उसमें चाहे होलसेलर हो, चाहे डीलर हो, चाहे रिटेलर हो, चाहे हमारा फ्रेंचाइजी मॉडल हो, सब लोग जुड़े हुए हैं और अपने आप को बिजनेस की ओर अग्रसर कर रहे हैं। जो जॉब सीकर माइंड है ना, उसको शायद कहीं ना कहीं हमने चेंज करके जॉब क्रिएटर बना दिया है। वो खुद तो जॉब छोड़े ही हैं, लोगों को भी अपने नीचे काम करवा रहे हैं, दस लोगों को और जॉब दे रहे हैं। सर ये बहुत बड़ी बात है हमारी।
हम्म।